तो दहेज में उनको 300 दासिय मेली उनकी बेगम के साथ में तो उन सारी ओरतों को इन कमरों में रखा जाता था जिनकी हाइट यह देखिए सर इन कमरों की हाइट दर्वाजाओं की छोटी रखी गई है कि कोई भी लेडिस अंदर जाए या भाहर जाए तो सर जुका के आए यह सारे के सारे कमरे बने हुए जी डासियों के लिए पशाथ यह ओपर का ओल के अफर इन है यह हवा के लिए तो ये एक drainage system है अच्छा जी जी हां लेकिन ये एक्चुली में का harvesting system के दोर पर दिखा जाता है लेकिन ये फ्लोर से connect नहीं है अच्छा ये चत से connect है ये channel के तोरा छटपा पानी आए पानी आएंसे मेत दूसरे नमर, दो दू-सरे नमरे लगातार बारिस होती थी गया है अच्या uh भलान बनी है चाहरो तरफ, अबर्फोलो पानी को इन रैम से इन छोटी-छोटी से दुवारा बारिवर में दाल सकें महलों में ना गुसे ओबर फ्लो ना हो इसके लिए इस डिजाइन का इस्तमाल किया गया था और ताजमेल सामने दिखाई देगा जैसी आप इसको क्रॉस करेंगे विंडो के पीछे रिवर के संग में ताजमेल का खुबसूरत दिखाई देगा अच्छा यहां से ताजमेल दि गर्मी के अंदर में क्या होता है जब किशले की दीवार इस पास उपर आहां किया करी यहांच पर आय्दक होता कि तो कितना आए डेस कर सर भारा जी सर सर भारा जी एक फोड़ो लेनी तो अंदर लावड़ों के हिंदू के डिजाइन बने हुए है बिलकुल जी बहुत अच्छा अब दिखाऊंगा आपको एर कंडिशन रूम और मैजिक विंडो अच्छा ही ग्रेट यह बना हुआ है वेंडिलेशन जिसको हम हवा महल के नाम से जानते हैं हवा महल कहेंगे लेकिन बंद कर दिया सरकार में इसको क्योंकि लोग यहां दीवारों में नाम लिखते हैं इसके लिए इसके बंद कर दिया एक्छले में यह हुआ करता था गर्मियों के लिए क को ठंडा करने के लिए तो साम को संसेट के बाद में रॉयल लेडिस इस यहां पर आकर बैठा करते दो और अरांग फुर्माएं करते हैं यह सब विंटर सीजन के लिए हैं विंटर सीजन में यह जो दिवार है इनमें हॉलो रखा गया है अच्छा यह सब के सब फूपली दिवारे हैं तो क्या हो तो हट जाते हैं नहीं इनकी बिल्डिंगों के तीन कमरे हैं यहां पर जिसमें एक हम खड़े हुए हैं एक और यह के सामने वाला तीन कमरों की छट को हैं यह से एक रखा गया है में इक वटर लाटी बनाती है उससे हमागे में पानी को ग 작은 किया जाता था सरिंदी में अच्छा भी निब आरो चोड़कर बंब कर के शाले करते हैं तो हीरे का बिच के बाद फ입र और बीच के अंदर में सोना गोल्ड रेफ्लेक्शन से इस पूरे रूम को लाइट से जमागागर और हल्का गरम करकर रात में इस्तमाल किया जाता हूँ और अब दिखाता हूँ में जी आई यहां एक विंडो है इसके उपर लकडी लगी हुए यह बिट्टिश टाम के कंस्टेक्शन है तोड़ दिया गया अथा बाद में इसको रेपैर कराया गया तो अच्छ अच्छ यह देखिया यहां से बंद है हां अंदर से खुला है अंद यह सीधा खुला नहीं है सामने आपको बंद दिखाए देगा इस तरफ से नीचे की तरफ से डवान है क्या यह वेंटिलीशन के लिए हां जी अच्छ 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 तो यह एक चल्में होता क्या था कि यह दर्वाजा यह दर्वाजा दोनों पर्दों से बंद कर दिया क कितनी मिट्टी इस के इंदर मतलब कितनी चार इंच पर चड़ा रखे हैं चार इंच लेयर मोटी अच्छ बाहर की दिवार कूलिंग के लिए वसी है हां अच्छ यह अमेजिंग और यह है दूसरे बाश्या का महल क्योंकि इस किले को चार बाश्याओंने सौ साल में बना कर चौदा बच्चे हुए थे मुम्ताज से जब चौद में डिलेवी होनी थी तो मुम्ताज की मौत हो गए थी चौदा में से आठ बच्चों की मौत हो गए थी और च्छ बच्चे बच्चे थे उसमें से दो बेटी और चार बेटे थे उसमें से पहली बेटी का महल यह बनाय यह जंगल वाली है हां जी जहां शेर बाग होते हैं और वो बनाएगा है टाइगर क्रोकोडल के लिए टाइगर के लिए बहुत ज़्यादा सेफटी रखी जाती है मतलब हां जी यह पूरा प्रोटेक्शन ले रहे हैं अब मैं दिखाता हूं रियल गोल्ड आपको शाहां के बेड्रूम के अंदर में अब हम जा रहा हैं शाहां के बेड्रूम को देखने के लिए जिसको सफे संगे मरमर और गोल्ड से बनाए गया था यह देखे आप यह है शाहां का बेड्रूम अच्छा जी यह बेड्रूम उनका चलो जी आजी आजी तो यह है शाहां का परदे टांकर गर्मियों के अंदर में उसको हिला कर हवा की जाती थी इस पूरे एंटार रूम के अंदर में अच्छा जी और यह बनवा है और गोल्ड यह एक अंग्रेज ने रिपेर करवाया था जिसका नाम था लॉड करजन उनीस सो पांच के अंदर में अच्छा जी पहला पूरा गोल्ड हुआ करता था रिवारों के अंदर में तो यह पूरा एरिया एंटार एरिया च्छत का गोल्ड से कवर किया गया था और इस रूम को प रूम को लाइट से इस्तमाल में लेते हैं पांच दर्वाजे बने हुए हैं एक दो तीन चार पांच यह पॉजिट साइड में सर्वेंट्स के लिए है और यह बीच वाला बादशाह के लिए और दोनों तरफा यह उनकी बेगमों के लिए बनाए गया और इस रूम को यह ब्रामदा हो गया पूरा अजी हाँ यह सर्वेंट्स के बैठने के लिए था अच्छा जी और यह है वाटर टैंक मोटर परम सिस्टम तो होता नहीं था जिसमें सीडिय लगी है अच्छा जी तो कन्नोच से इत्री को लाकर यहां जमना से पानी को लाकर यहां पर मटी के पाइप से जोड़ा गया है तो वहां से पानी को छोड़ते थे प्रेसर से यहां से बाहर निला करता था अच्छा ओवरफ्लो होने के बाद में पानी जब यहां पर निगलता था ना उसकी स्मेल जब हवा में मिलती थी तो अंदर से बाहर तक पूरा एरिया मुम्ताज का यह जो काच लगव उसके बाद वो गार्डन में और इसके बाद सीधा इस गार्डन के अंदर में पानी का स्थमाल में लेते ते ते इस गार्डन है ग्रेप्स गार्डन अच्छा जी राजा जांगीर ने इसको अपनी लिए बनवाए था क्योंकि उसको ड्रिंक करने का यह जो लिए यह ने है बाया किकि मुल्ड़ गर्टरर की उत्या ऐजाए पैंस लगवारी इसके ने है लेकर अपनी लेक्न कुछ जी मुल्कूर्ष गश्या है और ये दूसरी बेची का महल जिसका नाम था जहनारा जहनारा तान के छ़リघक बितायीर है प मुल्ड़ा फिक नहीं है यह उनका महल ते रहने यह रहने की जगा ती एक रेजिडेंस था अफिर उनकी मौत होई तो ताजमेल में ले जा कर मार्वल को लगवा दिया गया उनकी कपर कें अच्छ जा सकते हैं नाइस तर महिंग्ण से देखो आप ताजमेल कितना बड़ा दिखाई देगा आपको बिल्कुल ठीक है जब आप जहानारा के महल के सामने दीवार है वहां से ताजमेल को देखेंगे तो ताजमेल आपको बड़ा दिखेगा और जैसे ही पैदल जाते हुए जहानारा के महल में एंटर करेंगे तो आप को छोटा दिखाई देगा अच्छा जी चलो चलते जहां नारे कि मेल में गुशेंगे तो तौफना छोटा दिखाई देगा आप एक आप से मेरना तो जूम इन किया है ना जूम आउल्ट कर रहा हूँ वहां से बड़ा दिखे रहा है नस देख से इसको छोटा दिखे वहाँ वाव इस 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 मैजिक छोटा देख रहा है वाज बिलकुट से न फोटा और बड़ा बिलकुट रीजन बता तूह या आप बता देंगे तो रीजन से रेव इतना है क्योंकि वहां से जब हम ताज देखते हैं तो गार्डन नहीं दिखाए देता है और अंदर से देखने पर गार्डन दिखाए देता है इसके लिए उसकी जो रेंज है दूरी है उससे वो बढ़ जाती है अच्छा से यह एक त जब जहां के ड्रिंक करके पड़ा रहता था तो नूर जहां ही राज जी को समाला करती थी और उसने अपने इस महल को बनाने के लिए खाजाने का मूझ घोल दिया था इसके अंदर में इनले वर्क का इस्तमाल किया है और इसके अंदर में जो कलर्स देख रहे हैं सारे के सा इनले वर्क बोलते हैं जी हाँ पत्थर को काड़ कर पत्थर को फिट कर देना उसको इनले वर्क कहते हैं जब शाजहां ने ताजमहल बनाया तो यही आइडिया उसने अपनी बीवी की कपरगाह में इस्तमाल में लिया जिसको हम बहुत ही खुबसूरत बिल्डिंग के नाम से जानते हैं नूर जहां के मरने के बाद में यह हो गया शाजहां की जेल शाजहां के चार बेटे थे जिनका नाम था दारा, शिखो, मुरा, सुजाद, औरंगजेब चाते था मैं बादसा बनूं लेकिन शाजहां बादशा चाते थे कि बेटा सबसे बड़ा मेरा राजा बने तो औरंग जेब ने अपने ही घर में रिवाल्ड करने के बाद अपने तीन भाईयों को आरेस्ट करकर मारने के बाद में उसने अपने पिता को यहां नजर बंद कर दिया था आठ साल के लिए लेखे लें अंजर यहां किया था और यहीं लगा हुआ था कोहनूर हीरा इसको इस निकाल कर ले गए फवारा है बनाया है इसको सिंगल पीस से काट कर बनाया गया है अच्छी प्रिबंद दो से डाय फीट नीचे पत्थर जमीन में और यह भी वही ग्रेविटी टेक्निक से ज़ीजेग बनाया गया यह विजीविल्टी के लिए चेक करने के लिए कि टैंक में पानी है या नहीं पूरे महल को मलब पूल करने के लिए जब वरदास टैक्निक है यह उपने सेम आगरा जो रेड़ फूट गें दर देखी थे ते अच्छा यहां से आथा पानी है यह यह बनागा है इस बोड़ को टैंक से कनेक्ट किया गया है और यह जो जिग जग है यह सारे कि सारे सेमी प्रेस स्टोन से हैं पानी जब इस पर चलेगा तो यह मूव करेगा यह हिलेगा डिजाइन पानी यहां लागर उस होल से पिर फूरे से बाहर निगाला करते अच्छ अमेजिंग टेक्निक यह हो लोग इसी जाता है हां जी हां फिर यहां लाइन से पाने सीधा बाहर निकाल दिया जाता है अच्छ जी बहुत खोश्त और अब दिखाऊंगा मैं आपको दीवाने खास ओंदा वेब दिखाऊंगा मैं आपको सिकर्ट पैसेज जो की है अच्छ दीवाने आपको सामने अच्छ और दूसरे नंबर यह निकला है ताज महल के लिए ताज महल के लिए ताज जहां को हाउस अरेस्ट करया गया है अब रिंजेब के दौरा जब उसकी मौत होगी थी तो उसकी सबसे खेवरेट बेटी ती जहाना जो आगे वाले मह में रहती थी उसने अपने पापा अपने फादर की बॉड़ी को ले जाकर यहां से ताज महल में दफनाया तो अपनी मा के बगल के अंदर में अच्छ जी यहां पर बनबवहा है सीस महल अच्छ इसको तीस लाख से भी ज्यादा कांच के टुकलों से डेकुरेट किया गया था कि जब मम्ताज यहां ना है तो इसके रे फेस का रिफलेक्शन चारों तरफ दिखाई दे लेकिन लोग यहां नाम लिखते हैं कांच को तोड़ते इसके लिए गवर्मेंट इसको बंद कर दिया अच्छा अच्छा अंदर कांच है अंदर से गजब चीज है पुछ अगर दिखराऊ तो एज वी कन सी इंसाइड देखिए गजब अच्छा जी बहुत अच्छा यह उपर दिवार वे पूरे बड़े बड़े पत्थर लग ए और यह एक मज़िज इसका नाम है मीना मज़ि इसको शा जहां ने शा जहां की बेटे और अनजेब ने बनवाया था अच्छा जी जब शा जहां को नजर बंद कर दिया गया था तो यहां लाया जाता था उनको नवास पंड़े जिनके लिए रोयल मज़िद बंद कर दी गए थी